हौप ग्लोबल टीवी देख रहे सारे ही देशते वदेशां दे दर्शकांदा गुर्वेल सिंवल्डों प्रोग्राम गुर्मत विचार वे स्वागते सासंग जी जिस तरह आप जी जान देऊ के इस प्रोग्राम वे चसी वकवक गुर्मत दे विद्वाना नो आप जी दे रूबरू कर देऊं ते उनना दे नालसी कर देऊं गुर्मत विचारां दी साज आज साथे इस प्रोग्राम दे विच जुड़े होए ने वीर अमन प्रीत सिंग जी जेड़े के गुर्दवरा शिरी गुरू सिंग सबा परशांत वियार दे हेड़ गरंती है दिल्ली रोहनी दे विच और विर जी दे नालसी विचारां करनी है खालसा पंथ जी दे सिर्ज सिर्जना सिदांत अते विचारता रादे उपर विर जी वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फते वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फते विर जी असीता डेनाल जो विचारां दी साज पौनी है ओए खालसा पंथ दी सिर्जना खालसा पंथ दे स ते सब तो पहले एक चीज है जो खालसा पंथ है वो गुरु नानक पादशा ने जो सिक पंथ चलाया सी उस तो वक्रा है जहां उससे ही पौदे नू लगया एक फाल है किस तरह नू तो हिले नू तो जी जानी ग्यान सिंग जी अपनी लिखत विच लिख देने के जड़ा स्टील है जड़ी तात है इनू गुरु बाबा गुरु नानक सहिब जी ने तियार करके देता ते उनू फौलाद जड़ा है गुरु गोविन सिंग जी ने बढ़ाया है जी पाव कि अपा जदो जी ने के देता जेता है उससे नू गुरु गोविन सिंग जी महराद जी ने तो रहा है ते खाल से उनू अपना रूब जिता है जिस तरह के गुरु नानक सहिब जीद जी विच बिठा है पंच प्रवान, पंच पढ़न, पंच पावें, दिर गैमान गुरु गोविन एक्चली इस दी जो नी सी हो गुरु नानिक देव जी माराज नहीं रखी सी क्योंके गुरु नानिक सहब जी एक संपूरन मनुखी शक्षियत दी कारत करना चाओं दे सी ये ता एम ही हो गया जिमें एक इमारत बनाओनी उन दी है ते उस एमारत नो बनाओन ची कई कई साथ लाग जान दे है अजे के एमारत ने बन्च कदे नानुकर नी करना उन दा पर जदो मनुखी शक्षियत कारनी हो वे ता मनुखता कई तरह दिया अगों ही लाँ उजदा मी करता है मतलब के तो अड़े केंदा मतलब एए है के गुरू नानिक देव जी ने जेडा मनुखी शक्षियत दी कार्थ कारनी शिरू किती खालसा पंथ सर्ज के गुरू गोबिन सिंग ने उसनों पूरा किता के में लोग जदो आसी सिख ते आस पढ़दे हां इह गल प्रताक रूप देवी साधे सामने आउंदी है सद्गुरू महराज जी ने अपने खालसे नू अपना रूप बख्षया है जी में आप जी नू पता ही है गुरू महराज जी ने फिरमाया है खालसा मेरो रूप है खास खालसे में हो करो निवास उटसे जिवसे पजान पैयारेया नो तानगुर गोवि सिंग जी महराज जी ने खंडे बाते दी दाथ दीती अमर दी दाथ दी उटसे उना ने पजान पैयारेया milligram गोराज लो खुद भी आप अमर शक केया है क्यों कि गुरु बाबा जी दे पर थाया आपा पड़ देयां वाहू वाहू गो बिंद सिंग आप पे गुर चेला जिते गुरु महराज जी ने आप अमर शक्या उठे सानु सार यानु ये आख्या है कि पीवो पहल खंडे तार होई जनम सहेला सो खालसे नो बड़ा ही उच्चा रुटबा दिता है खालसे नो बड़ा मान बख्षिया है मेरे कलगी तरपाश जी ने ते विर जी एदे नाल ही एक चीज एवी आन दी है कि जिस तरह गुरु सेबा ने खालसा पंथदी सिरजना कीती ते खालसा पंथ दी सिर्जना करदें करदें जिड़ा एदे विच बहुत सारे रंग पर है दसाई गुरुआ ने अपने अपने समेच खालसा पंथ नो बढ़िया वशेश ची जान देती है ने जिस तरह सी कहलिए के गुरु नानक पादशाजी ने इना नो ग्यान देता है और इस तो बाद गुरु अंगद सहिब जी ने खालसा पंथ नो जिड़ा है ओ खुकम मननन दा जिड़ा है ओ गुनस खाया ये सारे गुरु सहिब ने जो कोज खालसा पंथ दी चोल इच पाया दस गुरु सहिब ने ओभी तुसी साड़े दर्शकान दस गो केड़ियां ची जान पाईए चोल इच साथ संगत जी सिर्फ अमरी शक लेना ही बोती गाल नहीं है साथ गुरू ने बाणी ते बाणे दा सानु तारनी बनाया है जिते बाणा है उते बाणी भी जरूरी है जिते बाणी है अपा कई वरी कई आके सानु कहन देने मैं जी गुर्दवारे रोज आउंदा हां पाठ भी रोज करदा हां मैंनू अमरे शकन दिकी लोड है जे आप जी नो एक बेंती करां भी आपा ये वेखी है तो कल गी तर्दशमेश पिता महराज जी ने भी अमरे शक्या है उन्हानों ये सोचना चाहिएदा है कि अमरे दी दाथ कितनी वड़ी दाथ है अमरे दी दाथ इतनी वड़ी दाथ है कि गुरु बाबा जी ने आप पंजाब प्यारया नो उकम कीता कि गुरु गोविश सिंग जी नो भी तुसी अमरे शकाओ तो साथ संगत खालसा गुरु बाबा जी ने साजिया ते खालसे तो आप अमरे शक्या तो सानु इस तो अमरत दी जड़ी महत्ता है उन्हों समझना चाहिएदा है विर जी जित होता है तो सी खालसे दी महत्ता दी गाल कीती है जिक करा सी गुरू गोबिन सिंग जी माराज दी कुछ बचन पढ़ दे है खालसा मेरो रूप है खास खालसे मैं होकरो नवास ते उत्थो पता चलदा है के खालसा जो गुरू गोबिन सिंग ने सज्ज्या है एदा महत्ता बैना है के खालसा गुरू दा ही रूप है एक गुरू दा रूप किस तरह खालसा है जिड़ा बन दा है किमें ओ गुरू है जेड़ा उन्नों कहिंदा है के एजी मेरा रूप खास है उदे वेच केड़े गुणों ते गुण सब तो बड़ा जेड़ा गुण है नितनेमी होना नितापरती गुरू ते दर्शन करने जिमें काम करोद लो मोहं का आरा दिकातों बचा करके अपने आपनों रखना सब तो बड़ी जेड़ी गाल है नसाथ संगत मैं फिर आप जी नूँ बेंती करा अमरी शक लेणा अमर्दी रहत पूरा उतरना ये बहुत जरूरी है अमर्दी शक लेणा ताकि सीमत नहीं रेणा अमर्द नों असी एक जीवन जाच बनावनी है अपने आपनों एक डिसीपलें देविच लेके आउना है जदों असी अमर्दी रहत बैद देविच आकर के अमर्दी पाल ना कर दे हां नितने अमर्द वेला समाल दे हां अमर्द बाणी ना जुड़ दे हां ते आप जी अपने जीवन विच ये कैसा चेंजिंग कैसा अनुबव परापत करोगे जो के साथगुरू बाणी वीच भी फर्मान कर दे ने कंचन से हो पाई यह नहीं तोल मन दे राम लिया है मौल कि तुसी सोना चांदी तानपदार से दे कर भी ओ अनन्द ओ खुशी ओ वेगास परापत नहीं कर सकते जेड़ा अनन्द खुशी वेगास है अमरत दी दाद परापत करके अमरत बाणी नाल अमरत वेले नाल जुड़ करके होंदा यह दे चे तुसी किया के बाक्याई बहुत अमोलक है अमरत यह अमरत बहुत अमोलक है इस दा कोई भी दूसरा बदलनी है क्योंके ज़दों पंजां प्यारियां ने अमरत ले आ सी थे उस वेले उननों अपने सिर देने पैसी ते उस तो बाद जदो गुरु गोबिन सिंग जी ने एही अमरत दी दाथ प्राप्त की ती तां उन्हाने किया कि पाइदाया सिंग जी तुसीं जिक्रा अपना सिर दिता है ति मैं सर बन से दे लए कुर्बान करांगा वाकिया ही एए अमरत धी दात है जिडियो बहुत महान है और इस तो बाद अमरतारी सिख दे वास्ते कुछ रेताने कुछ कुरेताने वो अमरतारी सिखले जो रहता हैं दे कुरेता हैं वो केड़ीयां केड़ीयां वो भी थोड़ा दस्याँ साव तो बड़ी रैत ए है विपांच बाणियां दानितनेम जुरूरी है उस तो बाद आसी कुठा मासनी चकणा पारिस्त्री पार पूर्शदा आसी गमन नहीं करना उस तो बाद आसी खंडे बाटे दी पोल चकन तो बाद आसी अमर्दी बानी दानितनिम करना है जी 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 इसे तरह बिलकुल ए साटियां जो रहता है सन क्योंकि खाल सा जिड़ा गुरू से वेवी कहीं दे ने जब लग खाल सा रहे ने आरा तब लग तेजदियो मैं सारा जब गह विपरन की रीत मेहना करूं इनकी परतीत क्योंके एदे मतलब खालसे दा डिसिप्लन बहुत ही ज़ादा जिड़ा है और जरूरी है और अन्दी गल खालसे दी शहीदियां दी क्योंके दुनिया दे वेचे कता हंक पही होई है के गुरू गोबिन सिंग जी दे इनना सिंगाने हर पासे जिदर भी गए हर मोर्चा फटे कीता है हर मैदान इनना दी फटे होई है और इनने वड़े जो शंगरश खालसे आनूं चलने पर उनना शंगरशा दी भी गल थोड़ी कर लए जायके खालसे देशन गरश, खालसे दियां शहीदियां, कदों तो शिरू उन दियां ते किमे किमे अगे बाद दियां आप जिनू पता ही है, गुरु नानक सेब जी महराज जी ने जो सानू जीवन जाज दिती है पहला मरन कबूल, जीवन की छड़ा, आस हो सबना की रेनका, तो आओ हमारे पास सानू एक गल्ब समझनी चाएदी है, भी सिदात गुरु नानक सेब जीदा ही है असी गुरु नानक सेब जी दा तेहास पढ़ देया, उना दी बानी पढ़ देया, ते गुरु अरजन सेब जी दी शहादत, गुरु तेक बहादर सेब जी महराज जी दी शहादत, उना दे प्यारे गुर सिखां दी शहादत, पाई मती दास जी, पाई सती दास जी, पाई सासंगत जदो सी बानी जप दे हां बानी दा पाठ कर दे हां नितने इम कर दे हां ते बानी जेडी है सानू ए जीवन जाज देंदी है के अपा देख दे हैं साथे सिक्ष तरम दे विच ए जो महान शहाद्ता दा सिलसला सुरू होया इदे पिछे सब तो बड़ी सप्रिट है बानी ना जुड़े ने पाई मती दास जी पाई सती दास जी पाई दियाला जी नो जे तो शहादत होई उस समय भी बानी दा जब जी सब दा पाठ कर रहे ने सो एक खाल से दी जड़ी रहत है उदे नाल जे बानी होनी बानी ते बानी दा सुमेल होना क्योंकि गुर्णानक सिदात है गुर्तिक बहादर सिदा के निर्पो जपए सगल पो मिटा है जेड़े विस निर्पो उनु जब देने उना दे सारे डर पो परमात्मा आप दूर कर देना है क्योंके एदे विच कोई शक्त ने के गुर्बानी दी एहो जी शक्ती खाल से पंथदे कोल सी के इसे ही शक्ती करके कोई सिख है जिड़ा उखो प्री लुआ जानदा है कोई बंद बंद कटा जानदा है और कोई अपना सीस तली ते तर के लड़न लई जिड़ा है उजंग दे मदान वे चले जानदा है एक खाल सा पंथन दिती और गुरु से बंदी शक्ती है ते मेरा ये स्वाल है अगला अजदी तरीक वेच सारे ही तर्म है जड़े उ मतलब के ऐसी के ये हेठा जा रहे है लोग की जड़े है तर्म तो मूँ मोड़ दे जान दे है अउन वाले समय वेच तो हनू ऐसी स्थिति जद के सैंस वग्यान तरक्की कार रहा है और लोग के तर्मवलनों दूरो रहा है एहो जे समय जड़ा है ओ खालसा पंथदा पवेख के दान दा अग्गे लगदा है विर गुरवेल सिंग जी गल मैं आप जी नसान जी करा गुरु नानक सेब जी दा लाया होया बूटा जेड़ा है इन्हों बड़े लोकाने शांगन दी कोशिश कीती बाबर आया अब दाली आया बड़े लोकाने इन्हों शांगन दी कोशिश कीती मुने कवीता याद आ गुरु नानक से वजा लाया भूटा इनू कोई छांग नी सकता इनू जिना कोई छांग दा ए उन्ना वद्धा फूलदा है आज दे सम्वे विच्वी आपां दो पाख लेकर के चलिए पहला पाख है मनमुखांदा दूसरा गुर्मुखांदा असी बोतात वीच देख दे हैं पर मर्जीवडे गुर्मुख प्यारे गुर्स अज भी मजूद ने जेड़े के अपने गुरु तो आपा वार रहने आपां किसी भी प्रसिच्चिती विच्च देख देख देया हूना आपा खालसा एडदीगार करिये जाहोर खालसा किसे ना किसे रूप दे कोई भी मुलक दा आजावे किसे भी कोई उखाई वी चोवे पीड़ा दे वी चोवे खालसा उते पहुंच जानता है किसे भी प्रसिच्चिती विच्च गुर्वेल सिंग जी सिखी दा भूटा सदाई फलदा रहेगा वाकिया जी क्योंकि ज़द दूसरे तरम जेड़े उनना तो लोग मुह मोड रहा है तेयों तेओ सिखी दी गाला जेड़ी ओ दुणियादे हर कुने विच वाद रही है दुझे देशा दे, दुझे तरमादे लोग भी जेड़े ओ सिखी दे नाल जोड रहा है लखा गोरे जिड़े खालसा बन गए चीनने लोग बहुत सारे खालसा पंथ चाहे और जिकर इंडिया दी गल करिये ते इंडिया वेच भी साड़े कुशो वीर पैना वो लोग जिड़े एक समे सिखी तो दूर सन जिनना दे वेच चाही है अंधरापरदेश दे शिकली गरां दी गल करले ये अज़ो अपने आप ते मान मैसूस कर देने के आसीं गुरू देखालसे हैं ते एक गुरू देखालसे है जिड़े अनदा पवेक सदा ही चड़ दी कलादे वेच रखन वाला है ते विर जी मैं जंदे जंदे तरतों यही स्वाल पुछना चाहांगा कि किमें अपने बच्चे नो केड़िया ऐसिया से ख्यामा देती है जानके साधे बच्चे इस खालसा पंथदे परवार वेच जुड़के मानते फकर मेसूस कर मैं एक मिन्ट वाड़ा हो लेना है बस एवी गल्सानू साध्गुरु दी बाणी विच्चों मिल दी है के राम जपो जी ऐसे ऐसे तुरू परिलाद जपे उहर जैसे आप जी ने बच्चे दी गाल किती है उन बच्चे जेड़े ने तुरू ते परिलाद पांच ते साथ साल दी उमर जीवे उना ने नाम जपेया बाणी पड़ी प्रमात्मा दे काल प्रुख वह गुरु दी प्राप्ति कर लई साथ गुरु ने बाणी विच उदारन देती है कि ऐसे ही अपने बच्चे आनों सी छोटी उमरे ही जिदो गुर्मत दे नाल जोडांगे साड़े कोल कई बारी कोई आंदे हान आके कहन देने ग्यानी जी अरदास कर दो साड़े बच्चे आखे नहीं लग दे मैं उना नों एको गल केंदा हमा कि जी बच्चपन विच छोटी उमरे बच्चे आनों तुसी उंगल फड के गुरु कर लेके आए हुंदे बच्चे आनों जबच्ची सेवदा पाठ कराया हुंदा गुरु नाल जोड़े हुंदा आई तो आनों ये अरदास करा हुंदी ल जिवन साखियां उना दे ते हाथ सुनाईए उना दे नाल जोड़िये जो बच्चे साड़े गुरु नाल जोड़के आपना भी पुविक्सवारन ते साड़ा भी आनों वाला समा सबर जाएगा आउसी साथ संग जी साड़े विचारां दे साणाई वीर जी अमनप्री सिंग जी और आदे नाल जो के और जे हैड़ गरन ती गुर्दो रहा शिरी गुरु सिंग सबा पड्शांत विया रोईनी दिली दे वेच सेवा नबार रहने वियर जी तुसी साड़े ना विचारां झाल झाल